स्वामी विवेकानंद एक हज़ार आठ सौ बानवे में कन्याकुमारी में समुद्र के मध्य स्थित चट्टान पर तीन दिन तक साधना की। पहला अखिल भारतीय कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ चौबीस में कानपुर में संपन्न हुआ। ताइवान में उन्नीस सौ छियालीस में संविधान को अंगीकार किया गया। पाकिस्तानी सेना ने उन्नीस सौ सैंतालीस में झनगढ़ को कब्जे में ले लिया था। सोवियत संघ ने उन्नीस सौ बासठ में नोवाया जेमल्या क्षेत्र में परमाणु परीक्षण किया। रायन जा रहे एयर इंडिया के विमान बोइंग सात सौ सैंतालीस का अपहरण उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने गूगल में सर्च कर लिया है जीके सेक्शन। तो दोस्तों आपको इसी तरह से गूगल में सर्च कर लेना है जीके सेक्शन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक वेबसाइट मिल जाएगा जीके सेक्शन डॉट कॉम। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आप थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको करंट अफेयर्स से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन मिल जाएंगे। बाकी और भी टॉपिक पे दोस्तों आपको यहाँ पे कंटेंट मिल जाता है। तो दोस्तों मान लीजिए कि आपको करंट अफेयर्स पढ़ाना है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इस आर्टिकल के लिंक पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये आर्टिकल कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों एक गूगल क्रोम एक्सटेंशन है जस्ट रीड। आपको क्या करना है, इस आइकन पे क्लिक करना है। आपको क्या करना है, जस्ट रीड एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही दोस्तों ये जो आर्टिकल है ये बिल्कुल बिल्कुल जो है पी डी एफ रूप में मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप जिस चीज़ को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं आपको क्या करना है, यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप जिसे डिलीट करना चाहते हैं इस तरह से आप चीज़ों को डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको डिलीट नहीं करना है तो दोस्तों आप यहाँ से अंडू रीडू कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमें नहीं चाहिए तो दोस्तों इन सभी चीज़ों को हम लोग डिलीट कर देंगे। एक एक करके इन सभी चीज़ों को डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों डिलीट बटन पे दोबारा क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरह से हमें टेक्स्ट कंटेंट मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इन सभी टेक्स्ट कंटेंट को इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, इस तरह से दोस्तों हम लोग इन सभी कंटेंट को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करके इसे कॉपी कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसे हम लोग क्लोज कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे सर्च कर लेना है one nought four window ten. यहाँ पे दोस्तों हमें सर्च कर लेना है one nought four window ten. अगर दोस्तों आपके लैपटॉप या पीसी में one nought four window ten, अगर दोस्तों आपके लैपटॉप या पीसी में one nought four window ten install है तो दोस्तों यहाँ पे ये आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन है ऐड पेज, आपको ऐड पेज के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने जो कंटेंट कॉपी किया है उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ क्लिक करेंगे।
उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से जो है कीप सोर्स फॉर्मेटिंग सेलेक्ट करते हुए आप इस कंटेंट को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ बीच में क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे कंट्रोल के साथ ए प्रेस करेंगे तो दोस्तों सभी कंटेंट सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इसकी फॉन्ट साइज को बढ़ा लेना है कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, साइड में क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप इसे थोड़ा सा मिनिमाइज करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी में यहाँ से ऑडासिटी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ठीक है, इस तरह से दोस्तों आप अपने लैपटॉप या पीसी में ऑडासिटी को ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ से जो है आपको यहाँ से स्टीरियो मिक्स सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप इसे इस तरह से मिनिमाइज करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप इस पेज को थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप वन नोट में आएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, व्यू टैब पे क्लिक कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे इमर्सिव रीडर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ इमर्सिव रीडर के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो पेज है ये कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, ये पेज दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, विंडो की प्रेस करना है। ठीक है, आपको विंडो की प्रेस कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टास्क बार दिखने लग जाएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टास्क बार दिखने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप ऑडासिटी को ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से रिकॉर्डिंग को ऑन कर देना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप इसे मिनिमाइज करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप वन नोट में आएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसे प्ले कर देंगे।
आज का इतिहास पच्चीस दिसंबर ऐतिहासिक घटनाएं, जन्म, निधन दिवस। आज का इतिहास पच्चीस दिसंबर दिसंबर पच्चीस को भारत और विश्व में कई घटनाएं हुई जिनका इतिहास के पन्नों में नाम दर्ज है और अक्सर
इतना करने के बाद दोस्तों ये जो पेज है ये ऑटोमेटिक रीड होने लग जाएगा। दोस्तों अगर आप इसका थीम वगैरह चेंज करना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ से जो है थीम वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, ये जो दोस्तों बुक का आइकन आपको दिख रहा है यहाँ आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इसे यहाँ से ऑन कर देंगे। ठीक है, आप यहाँ से इसे ऑन कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बीच वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको इसे क्लोज कर देना है। अगर दोस्तों आपको इसका थीम ब्लैक नहीं रखना है तो दोस्तों आपको दोबारा से बुक वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो दोस्तों आप यहाँ से जो है इस थीम को चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से इसे प्ले करेंगे और इसे दोस्तों आप रिकॉर्ड करना शुरू कर सकते हैं।
ऐसी ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में पढ़ा होगा जो पच्चीस दिसंबर पच्चीस दिसंबर के इतिहास से संबंधित हो। आइए जाने देश और दुनिया के इतिहास में आज के दिन यानी पच्चीस दिसंबर को क्या क्या खास घटनाएं हुई थीं।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप बुलेट्स पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप होम टैब पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बुलेट्स का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसे नन कर देना है।
बुलेट्स को नन करने के बाद दोस्तों जब आप यहाँ व्यू टैब पे क्लिक करके इमर्सिव रीडर पे क्लिक करके इस चीज़ को रिकॉर्ड करेंगे तो दोस्तों स्टार्टिंग में जो टाइम्स टाइम्स बार बार बोल रहा था ऑडियो में, जो दोस्तों बार बार टाइम्स टाइम्स बोल रहा था, तो वो चीज़ें दोस्तों ये नहीं बोलेगा। तो दोस्तों अब हम इसे प्ले करते हैं।
December twenty-fifth ka Itihas, December twenty-fifth.
Bharatpur के महाराजा सूरजमल की हत्या एक हज़ार सात सौ तिरसठ में हुई। मुगल शासक शाह आलम द्वितीय एक हज़ार सात सौ इकहत्तर में मराठाओं के संरक्षण में दिल्ली के सिंहासन पर बैठे।
तो दोस्तों आप one not four window ten software की मदद से दोस्तों आप टेक्स्ट टू वॉइस ऑडियो भी दोस्तों आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसको रिकॉर्ड करने का दोस्तों मैंने आपको तरीका बता दिया है कि आप किस तरह से जो है text to voice audio record कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग यहाँ से ऑडासिटी में आएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गया है। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे यहाँ से, उसके बाद दोस्तों हम लोग थोड़ा सा इस चीज़ को यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये रिकॉर्डिंग मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट टूल लेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो एक्स्ट्रा चीज़ें रिकॉर्ड हुई है उन सभी चीज़ों को आप इस तरह से सेलेक्ट करके उसके बाद दोस्तों आप कीबोर्ड पे डिलीट बटन प्रेस करके आप इन सभी चीज़ों को डिलीट भी कर सकते हैं। या तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से आपको ये वाला टूल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप शिफ्ट की प्रेस करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस ऑडियो के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको शो हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से सेलेक्ट टूल सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से फालतू चीज़ों को सेलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ भी बहुत सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो गई है तो इसे भी दोस्तों हम लोग सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इफेक्ट पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से कंप्रेसर इफेक्ट अप्लाई कर देना है कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों आपको इफेक्ट ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नॉर्मलाइज का ऑप्शन मिलेगा, आपको नॉर्मलाइज पे क्लिक करके इस इस तरह से आपको इस ऑडियो फाइल को नॉर्मल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप इफेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। वापस से दोस्तों आप यहाँ पे लिमिटर ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों आप इसमें लिमिटर इफेक्ट लगा देंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो ऑडियो है वो
स्वामी विवेकानंद एक हज़ार आठ सौ बानवे में कन्याकुमारी में समुद्र के मध्य स्थित चट्टान पर।
तो इस तरह से दोस्तों आपका जो है टेक्स्ट टू वॉइस बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फाइल पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, वेब फॉर्मेट में दोस्तों आप इसे वेब फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। ओके कर देंगे तो दोस्तों ये जो हमारा फाइल है, ये जो हमारा ऑडियो है, ये दोस्तों हमारा सेव हो जाएगा। उस इस तरह से दोस्तों आपका ये टेक्स्ट टू वॉइस बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप प्रेजेंटेशन में इस ऑडियो को यूज कर सकते हैं या या तो दोस्तों आप text to-speech वाली वीडियो बनाने में दोस्तों आप एज ए वॉइस ओवर इस ऑडियो को यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप one not four window ten software को यूज करके आप text to speech voice generate कर सकते हैं और आप अपनी वीडियो में इसे यूज करके आप text to-speech वाली वीडियो बना सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि जो चीज़ें मैंने आपको बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर edtech mitra चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही अमेजिंग ट्यूटोरियल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं।